Hello friends, welcome to RK exam cracker. मैं विष्णुदत्त शर्मा एक बार फिर से आपका आपके अपने YouTube channel RK exam cracker पर स्वागत करता हूं। फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में मैं आपके लिए जो हरियाणा स्टाफ सिलेक्शन कमीशन की आज का जो ग्राम सचिव का एग्ज़ाम हुआ है उसका Morning Shift का पेपर लेकर आया हूँ। इस वीडियो में मैं आपको जो Morning Shift में पूरे नब्बे क्वेश्चन थे उनकी Answer Key और उनके Solution बताऊंगा। इससे आप अपनी Answer Key को मैच कर पाएंगे और आप देख पाएंगे कितने आपके क्वेश्चन सही हैं। और फ्रेंड्स, जो ये मैं पहले भी जो नौ तारीख का पेपर था, आज ये दस तारीख का पेपर है, उससे पहले जो नौ तारीख का पेपर था वो मैं Answer Key अपलोड कर चुका हूँ, आप वो भी चेक कर सकते हैं और वो क्वेश्चन पेपर भी आप देख सकते हैं, उनका Solution भी वो मैं लिंक डिस्क्रिप्शन में शेयर कर दूंगा, आप वहाँ से डायरेक्ट शेयर कर देख सकते हैं वीडियो को। और फ्रेंड्स, जो Answer Key है ये मैंने बहुत ही अच्छी तरह से काफ़ी एक्यूरेट जो सटीक Answer Key तैयार की है, आप यहाँ से अपने क्वेश्चंस को देख सकते हैं। और फ्रेंड्स, अगर आप चैनल पर नए आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें, क्योंकि यहाँ पर मैं आपके जो तैयारी से रिलेटेड वीडियोज़ डेली लेकर आता रहता हूँ, उससे आप हमारी वीडियोज़ के नोटिफिकेशन पाते रहेंगे और वीडियोज़ को आप आसानी से देख पाएंगे। तो देखते हैं आज का क्वेश्चन पेपर। जो ये क्वेश्चन पेपर है मेरे पास Morning Shift का है, ये एल कोड है। नब्बे मिनट का ये पेपर था, यानी डेढ़ घंटे का, नब्बे क्वेश्चन थे और मैक्सिमम मार्क्स भी इसके नब्बे हैं। सबसे पहला क्वेश्चन देखते हैं। पहला क्वेश्चन है, हरियाणा में सबसे अधिक साक्षरता वाला जिला, यानी लिटरेसी रेट है कौन से ज़िले में सबसे ज़्यादा? सही आंसर होगा ऑप्शन बी, गुरुग्राम में या गुड़गांव में। महात्मा गांधी ने अपनी प्रसिद्ध दांडी यात्रा किस तारीख को आरंभ की? तो डेट पूछी गई है, तो सही आंसर होगा यहाँ पे हमारा ऑप्शन सी, यानी ये स्टार्ट की थी बारह मार्च उन्नीस सौ तीस को। सही ऑप्शन ऑप्शन सी। हरियाणा में एच एल आर डी सी का मतलब, तो सही आंसर होगा यहाँ पे एच आर एल डी सी की फुल फॉर्म होगी option D, Haryana land reclamation and development corporation. Next question है, मैथ्स का एक सिंपल क्वेश्चन है, एवरेज का, मीन का। एक विद्यार्थी को तीन ग्यारह सात नौ पंद्रह तेरह आठ उन्नीस सत्रह इक्कीस चौदह और एक्स, लास्ट जो नंबर है एक्स है, उनका अंकगणितीय माध्य मीन निकालना है। उसके बाद उसको आंसर बारह प्राप्त हुआ, इसका जो मीन आया, जो माध्य आया वो बारह है, तो एक्स की वैल्यू निकालनी है। तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, सभी नंबर्स को जोड़ेंगे और फिर ये टोटल नंबर्स हमारे बारह हैं, तो फिर बारह से डिवाइड कर देंगे, इक्वल टू ट्वेल्व रखेंगे, यहाँ से एक्स की वैल्यू निकालेंगे। अगर हम इनको जोड़ते हैं तो आप जोड़ कर लेना एक बार, one thirty seven plus x आएगा और डिवाइड बाय फिर बारह करेंगे और इक्वल टू बारह, तो बारह को उधर जाके बारह से मल्टीप्लाई, ये वन फोर्टी फोर हो जाएगा। तो one thirty seven plus x equal to one forty four और एक्स की वैल्यू यहाँ से हमारी आ जाएगी वन फोर्टी फोर माइनस one thirty seven यानी सात आ जाएगी। तो सही आंसर होगा ऑप्शन ए सेवन।
अफ्रीका के श्रृंग यानी जो अफ्रीका का हॉर्न है, इंग्लिश में हॉर्न बोलते हैं, उसमें कौन सा देश स्थित नहीं है? इनमें से तीन देश हॉर्न ऑफ अफ्रीका में आते हैं लेकिन एक देश नहीं आता। तो यहाँ पे सही आंसर होगा हमारा फिफ्थ क्वेश्चन का ऑप्शन डी, जो लीबिया है वो हॉर्न ऑफ अफ्रीका में नहीं आता, बाकी तीनों देश आते हैं। टोटल यहाँ पे आठ कंट्रीज है हॉर्न ऑफ अफ्रीका में। श्रृंखला पूर्ण करें, एक सीरीज दी गई है रीजनिंग की, इसको पूरा करना है। तो यहाँ पे हमारा आंसर आएगा ऑप्शन डी, सॉरी इसका जो सही आंसर होगा ऑप्शन ए होगा, सिक्स क्वेश्चन का ऑप्शन ए। देखिए यहाँ पे क्या सीरीज दी गई है, सेवन ट्वेंटी सिक्स। ध्यान से देखेंगे तो ये क्यूब क्या जो नंबर्स की क्यूब है उनसे एक माइनस किया गया है। जो सेवन है वो है टू की क्यूब माइनस वन, फिर थ्री की क्यूब ट्वेंटी सेवन माइनस one, फिर ये थ्री की क्यूब माइनस वन, फिर फोर की क्यूब माइनस वन, सॉरी फाइव की है ये, ये फोर की है। तो ऐसे ही यहाँ पे ये सेवन की क्यूब माइनस वन है, फिर एट की क्यूब माइनस वन आएगा, यानी पाँच सौ बारह माइनस एक पाँच सौ ग्यारह आंसर, ऑप्शन ए सही होगा। सेवन्थ क्वेश्चन, एक व्यक्ति को पार्सल में कुछ डिब्बे पैक करने हैं, यदि वह तीन चार पाँच या छः डिब्बे एक पार्सल में पैक करता है तो एक डिब्बा शेष बचता है, यदि वह पार्सल में सात पैक करता है तो कोई नहीं बचता। डिब्बों की संख्या बताइए। तो हम इसको क्वेश्चन को आसानी से ऑप्शन से कर पाएंगे, वैसे करेंगे तो ये लेंथी हो जाएगा काफ़ी, एलसीएम लेके फिर सॉल्व करेंगे तो इक्वेशन बना के, तो ऑप्शन से करेंगे। अगर सात से डिवाइड करके देखेंगे ऑप्शन को, सही आंसर यहाँ पे ए आंसर आएगा हमारा। सात से डिवाइड करके देखेंगे तो कोई भी शेष नहीं होना चाहिए, तो सेवन से ये डिविजिबल है। और चार पाँच तीन चार पाँच छः से अलग अलग डिवाइड करने के बजाय इनका एलसीएम लेके उससे डिवाइड करेंगे तो एक रिमाइंडर बचेगा, तो सही आंसर सेटिस्फाई होगा ऑप्शन ए। किस वर्ष में हरियाणा के सुल्तानपुर राष्ट्रीय उद्यान को राष्ट्रीय उद्यान का दर्जा दिया गया? तो ये मिला था इसको उन्नीस सौ इक्यानवे में। ऑप्शन ए सही होगा एट्थ क्वेश्चन का। एक संख्या और उसके तीन बटे पाँच के बीच का अंतर पचास है, यानी कोई संख्या मान ली और उसके तीन बटे पाँच पार्ट है, उनके जो बीच का डिफरेंस है, यानी एक संख्या एक में से अगर तीन बटे पाँच घटाएंगे तो डिफरेंस आएगा टू बटे पाँच, क्योंकि जो टू बटे पाँच फ्रैक्शन बचेगी तो उसकी वैल्यू दी गई है पचास, यानी दो बटे पाँच की वैल्यू पचास। तो हमें टोटल संख्या बतानी है, पूरी संख्या, तो एक की वैल्यू निकालनी है यहाँ से। एक की वैल्यू के लिए पचास में उधर जाके ये मल्टीप्लाई होगा फाइव बाय टू, तो यहाँ से पच्चीस पे कटेगा और पच्चीस पंजे एक सौ पच्चीस। सही आंसर ऑप्शन बी एक सौ पच्चीस वैल्यू। नेक्स्ट है, एक जनवरी दो हज़ार चौदह को बृहस्पतिवार था, ये कैलेंडर का क्वेश्चन है। एक जनवरी दो हज़ार पाँच को सप्ताह का कौन सा दिन था पूछा गया है। तो देखिए ये लीप वर्ष है, तो अगर लीप वर्ष नहीं होता, ऑर्डिनरी ईयर होता है, तो हम एक दिन बढ़ जाता है नेक्स्ट डेट को। सेम डेट है एक जनवरी, तो लीप ईयर है तो दो दिन बढ़ेंगे यहाँ पे, क्योंकि लीप ईयर में दो और डे होते हैं। तो यहाँ पे बृहस्पतिवार से शुक्रवार और फिर शनिवार, तो एक जनवरी 2005 को शनिवार होगा। सही आंसर ऑप्शन सी। ये इसको करने का शॉर्टकट मेथड है बिल्कुल। तीरिया के मजमूम द्वारा लिखा गया, ये तीरिया के मजमूम है जो ये बुक है, पुस्तक है, किन के द्वारा लिखी गई है? तो सही आंसर होगा यहाँ पे ऑप्शन ए, अल्ताफ हुसैन हाली ने लिखी है बुक। हरियाणा के पहले मुख्यमंत्री कौन थे? तो सही आंसर होगा Bhagwat Dayal Sharma, option C. Thirteen question, Haryana में पहली बार राष्ट्रपति शासन कब लागू किया गया? तो सबसे पहले ये ऑप्शन सी सही होगा, 21 नवंबर उन्नीस सौ सड़सठ। पहली बार उन्नीस सौ सड़सठ में, फिर उन्नीस सौ सतहत्तर में, फिर उन्नीस सौ इक्यानवे में, तीन बार अब तक हरियाणा में राष्ट्रपति शासन लागू हुआ है। फ्रेंड्स, बैकग्राउंड में कुछ नॉइस आ रही है, आप उसके लिए थोड़ा आप वो कंप्रोमाइज़ कर लेना, यहाँ पे थोड़ा शोर हो रखा है। नेक्स्ट है एक रीजनिंग का क्वेश्चन है, फोर्टीन क्वेश्चन। रोज का एक कोड दिया गया है six eight two one, chair का कोड दिया गया है सेवन थ्री फोर फाइव सिक्स, फिर प्रीच का कोड दिया है, फिर हमें सर्च का निकालना है। तो इनसे हम इसके जो अल्फ़ाबेट्स हैं उनका कोड इनसे सर्च करेंगे अलग अलग। सबसे पहले एस ई, ये रोज से आएगा दो एक, उसके बाद आएगा हमारा जो ए आर है वो चेयर से देख लेंगे, ए और लास्ट इसका लेटर वो आएगा चार और छः। फिर सी एच, सी एच इसके प्रीच के लास्ट के टू लेटर्स हैं सेवन थ्री, तो यहाँ पे सही आंसर आएगा two one four six seven three, यानी ऑप्शन ए। फिफ्टीन क्वेश्चन, निम्नलिखित में कौन सी प्रणाली, कौन सा सिस्टम प्रत्यक्ष चुनाव के आधार पर स्थापित की जाती है? तो सही आंसर होगा ऑप्शन ए, जो ग्राम पंचायत है उसमें प्रत्यक्ष जो डायरेक्ट चुनाव होता है इलेक्शन। नेक्स्ट है वन थाउजेंड नाइन्टी फाइव और इलेवन हंड्रेड सिक्सटी एट, ये एक फ्रैक्शन दी गई, इसका सरलतम रूप। तो फ्रेंड्स ये कई एग्जाम्स में रिपीट हो चुका है क्वेश्चन। सही आंसर होगा ऑप्शन ए फिफ्टीन बाई सिक्सटीन। देखिए ऊपर वाला है जो उसके गुणनखंड होंगे, फैक्टर्स होंगे three into five into seventy three, और नीचे वाला जो फैक्टर है डिनोमिनेटर में हर में उसके फैक्टर्स हैं सिक्सटीन इंटू सेवेंटी थ्री, तो ये सेवेंटी थ्री पे कटेगा। फिर फिफ्टीन डिवाइड बाई सिक्सटीन सही आंसर ऑप्शन ए। हरियाणा में अंतर्राष्ट्रीय बागवानी बाजार खालिस्तान में स्थापित किए जाने की योजना है, तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन डी सोनीपत में। ये जो गन्नौर सोनीपत है वहाँ पे ये स्थापित किया जाएगा। ये काफ़ी लगभग 2012-13 में ये पास हुआ था, योजना थी, और अभी बन भी चुका है ये। कौन सा ब्रिटिश गवर्नर प्लासी के युद्ध के दौरान बंगाल के नवाब से लड़ा था? जो प्लासी की लड़ाई हुई थी उसमें ब्रिटिश गवर्नर लड़ा था रॉबर्ट क्लाइव। सही ऑप्शन ऑप्शन डी।
नेक्स्ट है, इस संवैधानिक संशोधन अधिनियम द्वारा भारत में मतदान की आयु घटाकर 18 वर्ष कर दी गई। तो जो कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट था 18 वर्ष की आयु की गई थी, जिसके द्वारा वो था सिक्सटी फर्स्ट, जो इकसठवां संविधान संशोधन था। सही आंसर डी ऑप्शन। चार व्यक्ति, मैथ्स का एक सवाल है, चार व्यक्ति चार चटाइयाँ चार दिनों में बुन सकते हैं, तो आठ व्यक्ति आठ दिनों में कितनी चटाइयाँ बुनेंगे? तो इसके लिए simple formula M one D one by W one equal to M two D two by W two. चार व्यक्ति हैं, चार दिन में काम कितना, चार किया उन्होंने, चार वो बनाई हैं चटाइयाँ। आठ व्यक्ति होंगे, आठ दिन में कितनी चटाइयाँ बनाएंगे, एक्स बनाएंगे मान लिया हमने, तो ये चार से कैंसिल होगा दो, चार से कैंसिल दो, ये चार आ गया और ये चार, क्रॉस मल्टीप्लिकेशन करेंगे तो एक्स की वैल्यू आएगी यहाँ से सिक्सटीन, एक्स की वैल्यू सिक्सटीन। सही आंसर होगा ऑप्शन बी। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं ट्वेंटी वन, एक ये रीजनिंग का डायरेक्शन वाला क्वेश्चन है। शिवम है जो उत्तर की ओर जाता है दस किलोमीटर, यहाँ से शिवम चला दस किलोमीटर, वहाँ से वह दक्षिण की ओर, वहाँ से वापस आता है ये, और वापस आके ये फिर छः किलोमीटर चलता है, यहाँ पर आ जाता है ये, ये छः किलोमीटर, ये चार, ये टोटल दस गया था। फिर वह पूर्व की ओर तीन किलोमीटर चलता, पूर्व ये है, इधर जाता है ये तीन किलोमीटर, ये तीन, ये नीचे वाला चार हो गया। पूछा गया है अभी वो जो कितनी दूर पहुंच गया आरंभिक पॉइंट से और किस दिशा में है, तो यहाँ से ये, ये पाइथागोरस थ्योरम पे फाइव आ जाएगी वैल्यू इसकी, और ये दिशा हुई इसकी नॉर्थ ईस्ट, उत्तर पूर्व। तो सही आंसर होगा ट्वेंटी वन क्वेश्चन का ऑप्शन डी। फॉन्ट आकार को बिंदुओं में मापा जाता है, एक बिंदु एक इंच का लगभग कितना होता है? जो फॉन्ट साइज होता है हमारा कंप्यूटर में या किसी फ़ोन पे भी होता है ये हमारा साइज जो वर्ड्स का, तो वो एक बिंदु है जो इंच का कितना होता है, तो ये होता है लगभग एक बटे पचास या एक बटे बावन। सही आंसर ऑप्शन सी। हरियाणा को ब्लैंक की भूमि कहा जाता है, तो यहाँ पे आंसर बी सही होगा, भारत की गेहूं की टोकरी कहा जाता है, और ये पंजाब और हरियाणा दोनों को कहा जाता है। यहाँ पे सही आंसर ऑप्शन बी। वह वायसराय जिसे भारत में स्थानीय स्वशासन का जनक कहा जाता है, सही आंसर होगा हमारा ऑप्शन बी, लॉर्ड रिपन को स्थानीय स्वशासन यानी लोकल सेल्फ गवर्नमेंट का जनक कहा जाता है। हरियाणा में डेरू क्या है? डेरू क्या है? डेरू एक लकड़ी की खोल से बना यंत्र है जो कि वाद्य यंत्र है, जैसे डमरू होता है उसी का एक दूसरा रूप होता है डेरू। तुषार क्या है? तुषार यानी फ्रॉस्ट बोलते हैं इंग्लिश में इसको, ये क्या होता है? तो सही आंसर होगा ऑप्शन बी, ये एक जलवायु के संघनन द्वारा संघनन द्वारा बने छोटी जल की बूंदों या बर्फ के छोटे कणों का ढेर होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन 27, भारतीय संविधान के अनुच्छेद इक्यावन के अनुसार राज्य को निम्नलिखित प्रयास करने चाहिए, यानी जो आर्टिकल 51 है संविधान का उसमें क्या क्या दिया गया इनमें से, और आंसर भी हमें ये ऑप्शन को सिलेक्ट करना है, इनमें से कौन सा सही है।
तो यहाँ पे जो फिफ्टी वन आर्टिकल है उसमें जो सही आंसर होगा ऑप्शन ए बी डी सत्य है, यानी अंतर्राष्ट्रीय शांति और सुरक्षा को बढ़ावा देना है इसमें, फिर राष्ट्रों के बीच न्यायपूर्ण और सम्मानजनक संबंध बनाए रखना है, फिर है नेक्स्ट अंतर्राष्ट्रीय कानून का सम्मान करना, यानी जो इंटरनेशनल रिलेशंस हैं, लॉ है, उनका सम्मान करना। तो सही ऑप्शन यहाँ पे जो होगा वो ऑप्शंस के अकॉर्डिंग ऑप्शन ए होगा, ए बी डी सत्य है। नेक्स्ट है करनाल का युद्ध किन के बीच लड़ा गया? तो जो सत्रह सौ उनतालीस में हुआ था करनाल का युद्ध, और ये जो ऑप्शन सही है यहाँ पे वो है ऑप्शन सी, नादिर शाह और मोहम्मद शाह के बीच ये लड़ा गया था। निम्नलिखित में कौन सा एक मध्य एशियाई देश नहीं है? इनमें से जो सेंट्रल एशिया का, मध्य एशिया का देश नहीं है वो होगा हमारा सही ऑप्शन ऑप्शन सी, यानी अजरबैजान है जो वो मध्य एशिया का देश नहीं है, बाकी तीनों ये मध्य एशिया के देश हैं, रसिया के आसपास के देश हैं। क्वेश्चन थर्टी, एक ब्लैंक सभी स्रोत कूटों को मशीन कूट में बदल देता है, यानी जो सोर्स कोड होता है उसको ये मशीन कोड में बदलता है, वो क्या होता है? और एक निष्पादन निष्पादन योग्य फाइल बनाता है ये। तो सही आंसर होगा हमारा पे यहाँ पे कंपाइलर। जो कंपाइलर होता है कंप्यूटर में वो सोर्स कोड को मशीन कोड में बना के एक निष्पादन योग्य फाइल बनाता है। नेक्स्ट है थर्टी वन क्वेश्चन, किस प्राधिकरण द्वारा मानेसर में जो औद्योगिक मॉडल टाउनशिप यानी आईएमटी विकसित की जा की गई है वो किस प्राधिकरण ने की है ये? सही आंसर होगा ऑप्शन सी, हरियाणा राज्य औद्योगिक विकास निगम यानी Haryana state industrial development corporation, H S I D C short form में बोलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है thirty one question, S C S I का विस्तृत रूप यानी इसकी फुल फॉर्म पूछी गई है, तो सही आंसर होगा हमारा यहाँ पे ऑप्शन जो थर्टी टू का वो है B, small computer system interface. देखिए सारे ऑप्शन सेम सेम से दिए गए हैं, ध्यान से देखना होगा। स्मॉल कंप्यूटर सिस्टम इंटरफेस सत्रह सौ नवासी से सत्रह सौ चौरानवे के बीच जो दिल्ली और हरियाणा पर कौन से शासक ने राज किया, किनका शासन था? सही आंसर होगा हमारा ऑप्शन डी, महादजी सिंधिया ने यहाँ पे राज किया था। नेक्स्ट है निम्नलिखित में सम इलेक्ट्रॉनिक आयन है, जो आइसो इलेक्ट्रॉनिक आयन है उनको बोलते हैं सम इलेक्ट्रॉनिक्स, यानी यहाँ पे इलेक्ट्रॉन्स की संख्या सेम होगी। सही आंसर होगा थर्टी फोर का सी। हर एक के दस इलेक्ट्रॉन है, एन थ्री माइनस के सात तो इसके हैं, एटॉमिक नंबर होता है, और तीन ये प्लस हो गए तो तीन इलेक्ट्रॉन ये जुड़ेंगे, दस हो गए। ओ टू के आठ प्लस दो दस, और फ्लोरीन का जो है वो नाइन होता है, प्लस माइनस वन चार्ज है तो एक और ऐड होगा, तो ये दस दस इलेक्ट्रॉन तीनों के हो गए, सही ऑप्शन सी।
नेक्स्ट है, राजा गजपत सिंह गजपत सिंह द्वारा सत्रह में बनाए गए किले का नाम बताइए। तो यहाँ पे हमारा सही आंसर होगा ऑप्शन ए, जींद का किला बनवाया था उन्होंने सत्रह सौ पचहत्तर में। विषम शब्द चुनिए, इनमें से ओड वन जो वर्ड है वो चुनना है। अदरक, आलू, टमाटर, गाजर। तो इनमें से सही आंसर होगा हमारा ऑप्शन सी टमाटर। देखिए अदरक, आलू और गाजर जो है वो ज़मीन के अंदर उगते हैं, बाकी ये पेड़ पे ऊपर लगता है। हरियाणा की विधानसभा के पहले स्पीकर कौन थे? तो याद करेंगे, काफ़ी रिपीटेड क्वेश्चन है। सबसे पहले स्पीकर थे हमारे राव वीरेंद्र सिंह। अगर महिला पूछी जाए तो सन्नो देवी थी पहली स्पीकर। निम्नलिखित में किस समिति ने भारत में पंचायती राज प्रणाली की अनुशंसा की थी? जो कौन सी समिति थी, कमेटी थी जिसने रिकमेंड किया था पंचायती राज सिस्टम को? सही आंसर होगा हमारा ऑप्शन सी बलवंत राय मेहता समिति। क्वेश्चन थर्टी नाइन, एक लड़का सात मीटर त्रिज्या के एक अर्धवृत्त को पाँच सेकंड में पूर्ण करता है, लड़के द्वारा तय की गई दूरी। तो यहाँ पे पाँच सेकंड का कोई यूज नहीं है, हमने अर्धवृत्त है, सेमी सर्कल है, उसका परिम सरकमफ्रेंस निकालनी है। तो इसकी आएगी वैल्यू पाई आर होती है, सर्कल की टू पाई आर होती है लेकिन सेमी सर्कल की पाई आर. तो पाई बाईस बटे सात और सात इसकी वैल्यू है त्रिज्या की, आर की वैल्यू। सात से सात कटेगा, बाईस आंसर होगा, तो बाईस मीटर ऑप्शन बी सही होगा। हरियाणा के किस जिले में कालेसर वन्यजीव अभ्यारण्य स्थित है? तो ये सभी को पता है, यमुनानगर में है। सही answer option B. Haryana Panchayati Raj अधिनियम उन्नीस सौ चौरानवे की कौन सी धारा, कौन सा सेक्शन पूछा गया है, कौन सी धारा में जो है कार्यपालक अधिकारी और जिला परिषद में अन्य स्टाफ की नियुक्ति से संबंधित है, यानी उनकी अपॉइंटमेंट से संबंधित कौन सी धारा है? तो ये याद करेंगे, डायरेक्ट क्वेश्चन है धारा का। आंसर होगा ऑप्शन सी, धारा 133। कौन सी दो भारतीय, कौन से दो भारतीय राष्ट्रपति अपने कार्यकाल के दौरान मृत्यु को प्राप्त हुए, यानी वो जब राष्ट्रपति बने हुए थे उस कार्यकाल में उनकी मृत्यु हो गई। तो सही आंसर होगा हमारा, एक तो जाकिर हुसैन थे और एक थे हमारे फखरुद्दीन अली अहमद, यानी वन और थ्री। सही आंसर होगा ऑप्शन ए। हरियाणा के उस क्रिकेट व्यक्तित्व का नाम बताइए जिनकी कप्तानी में भारत ने उन्नीस सौ तिरासी में प्रथम क्रिकेट विश्व कप जीता था। तो ये थे हमारे कपिल देव, ऑप्शन सी सही होगा। क्वेश्चन 44, हरियाणा पंचायती राज अधिनियम उन्नीस सौ चौरानवे में निम्नलिखित में सही उत्तर की पहचान कीजिए। तो ये है अध्याय एक्स एक्स, यानी 20 अध्याय है, चैप्टर है, उसमें क्या दिया गया है? तो ये डायरेक्ट क्वेश्चन है 44, इसका आंसर होगा ऑप्शन डी। जो चैप्टर 20 है उसमें चुनाव से संबंधित प्रावधानों को बताया गया है, इलेक्शन से रिलेटेड है ये 20, चैप्टर 20।
नेक्स्ट मैथ्स का क्वेश्चन है रेशियो का। यदि सात सौ बयासी रुपये को एक बटे दो रेशियो दो बटे तीन रेशियो तीन बटे चार इसके अनुपात में तीन भागों में बांटा जाएगा तो पहला भाग को क्या होगा? तो सबसे पहले हम इसको रेशियो में कन्वर्ट करेंगे, एलसीएम लेंगे बारह आएगा और यहाँ से दो छिके बारह यानी छः, दूसरे में तीन चौके बारह और चार दूनी आठ और फिर चार तीय बारह तीन तिया नौ, तो ये रेशियो आया six is to eight is to nine. तो टोटल वैल्यू हुई है हमारी नौ आठ सत्रह और छः तेईस, तो तेईस को तेईस टोटल वैल्यू हुई और छः की वैल्यू निकालनी, तो छः बटे तेईस ये और ये सात सौ बयासी में से निकालनी, ये वैल्यू आएगी हमारी आंसर। तो ये काटेंगे हम, थ्री पे जाएगा पहले और फिर चार पे जाएगा, नाइन बचेंगे शेष, फिर बानवे, तेईस चौके बानवे, चौंतीस, सॉरी जो चौंतीस और मल्टीप्लाई छः होगा हमारा आंसर होगा थर्टी फोर इंटू सिक्स, ये आएगा आंसर दो सौ चार। सही आंसर होगा फोर्टी फाइव का ऑप्शन बी, दो सौ चार रुपये होगा पहला भाग। आवेग का विमीय सूत्र यानी जो उसका विमीय सूत्र है आवेग का, इम्पल्स का, वो बताना है। तो ये सही आंसर होगा option D M L T minus one. और जो इम्पल्स होता है उसका फॉर्मूला होता है फोर्स इंटू टाइम, और फिर फोर्स होता है मास इंटू एक्सेलरेशन, तो फॉर्मूला बनेगा M into A into T. Panchayati Raj forty seven question, Panchayati Raj प्रणाली जो पंचायती राज सिस्टम है उसमें राज शब्द का क्या मतलब है? तो राज का मतलब यहाँ शासन करने से, रूल करने से। सही आंसर ऑप्शन ए। टोडरमल ने किस मुगल सम्राट के शासन के दौरान भू राजस्व की शुरुआत की? तो ये भू राजस्व यानी रिवेन्यू सिस्टम है, टोडरमल ने ये अकबर के शासन में किया था। सही आंसर ऑप्शन सी। हरियाणा के उस जिले का नाम बताइए जो प्रसिद्ध हिंदू हिंदुस्तानी शास्त्रीय संगीतज्ञ जो पंडित जसराज थे, उनकी मृत्यु भी हो गई अभी हाल के कुछ महीनों पहले ही। तो ये थे हिसार से, हिसार में इनका जन्म हुआ था। हरियाणा के राज्य विधानसभा में धन विधेयक यानी जो मनी बिल होता है उसकी पूर्व मंजूरी किसकी मंजूरी पर पेश होता है, मतलब ये कौन पहले मंजूरी देता है उसके बाद ये धन विधेयक पास होता है। सही आंसर होगा ऑप्शन सी, राज्यपाल होता है इसका। और फ्रेंड इसमें थोड़ा डाउट है, ये राष्ट्रपति भी हो सकता है लेकिन ज़्यादा चांसेस राज्यपाल के हैं, स्टेट से रिलेटेड राज्यपाल के। एक बार आप चेक कर लीजिए। क्वेश्चन 51, अनुवांशिकता यानी जो हेरिडिटी है उसका जो रूल है, नियम है, वो किनके द्वारा प्रतिपादित किया गया? तो ये सही answer option B Gregor Mendel ने ये दिया गया था, इनको ही फादर ऑफ हेरिडिटी भी बोला जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है 52, हरियाणा के पिंजौर में जो यादवेंद्र गार्डन है उसके डिजाइनर कौन है, किन्होंने डिजाइन किया? सही आंसर होगा ऑप्शन सी नवाब फिदाई खान।
फिफ्टी, ये हमारा फिफ्टी थ्री क्वेश्चन था, फिफ्टी टू था, फिफ्टी थ्री। ताज़ा वाला सिल्वर क्लोराइड अवशेष में जो सॉरी ताज़ा बना सिल्वर क्लोराइड होता जो जो हमारा उसका जो सॉल्यूशन होता है उसमें उपयुक्त विद्युत अपघटीय डालकर कलिकीय विलयन में बदला जा सकता है। इस प्रोसेस को क्या बोलते हैं? तो इसका नाम होता है ऑप्शन सी पेप्टीकरण, पेप्टाइजेशन बोलते हैं इंग्लिश में। हरियाणा हरियाणा में दरी का बनाने वाला केंद्र कहाँ पर? सबसे ज़्यादा दरी बनती है वो पानीपत जिले में। सही आंसर ऑप्शन बी। भारत के कुल भौगोलिक क्षेत्रफल में जो हरियाणा का हिस्सा है वो कितने प्रतिशत है? सही आंसर होगा ऑप्शन सी। सभी को पता, काफ़ी रिपीटेड क्वेश्चन है, 1.34% ऑप्शन सी। रजिस्टरों का आकार कंप्यूटर का एक क्वेश्चन है, रजिस्टर का साइज से मेमोरी से रिलेटेड। जो कम रजिस्टरों का आकार है जो कभी-कभी उसको हम क्या बोलते हैं, पूछा गया है क्या बोलते हैं, जो कि किसी दिए गए समय पर कंप्यूटर जिस आंकड़े की मात्रा के साथ कार्य सक, कर सकता है उसको ये दर्शाता है, उसको दिखाता है उन आंकड़ों को, तो इसको बोलते हैं हम वर्ड आकार, वर्ड साइज बोलते हैं इंग्लिश में। सही आंसर ऑप्शन ए। 57 क्वेश्चन करते हैं। हरियाणा पंचायती राज अधिनियम है जो उन्नीस सौ चौरानवे का, उसकी कौन सी धारा कौन से सेक्शन के अंतर्गत मतदान की गुप्तता का अनुरक्षण से संबंधित है? तो ये धारा है हमारी, सही आंसर होगा ऑप्शन बी, जो धारा एक सौ तिरासी है वो मतदान की गुप्तता से संबंधित है। कुछ लड़कियां हैं एक पंक्ति में, रीजनिंग का रैंकिंग का रो का क्वेश्चन है, जो बैठी हैं जिसमें क्या है, रत्ना है जो एक लाइन खींची हमने, रत्ना इधर से लेफ्ट से बैठी है, ये रत्ना दसवें स्थान पे। वनीता है जो वो ये बाएं से बैठी है, ये दाएं से इधर से बैठी है वनीता, ये वी है, ये रत्ना है, ये बैठी हैं इधर, ये नौवीं स्थान स्थान पे हैं। वो एक दूसरे से इंटरचेंज करती है, अपना स्थान बदलती हैं। तो जो रत्ना है यहाँ पर आ जाती हैं और ये बाएं से इस पोजीशन पे आएंगी, तो इसकी जो पोजीशन दी गई है वो बाएं से दी गई है पंद्रहवीं, यानी एक पॉइंट की हमें दो पोजीशन पता चल गई, ये पंद्रहवां पॉइंट, पंद्रहवीं पोजीशन लेफ्ट से है और राइट से ये नौवीं है। तो पंक्ति में टोटल लड़कियां कुल कितनी लड़कियां, तो यहाँ पे हम फॉर्मूला होता है left plus right minus one, ये टोटल लड़कियां होती हैं रो में, कोई भी बॉयज़ या लड़कियां। तो इस पॉइंट की पोजीशन पता है लेफ्ट राइट, तो 15 प्लस नाइन ट्वेंटी फोर माइनस one twenty three, सही आंसर होगा ऑप्शन ए, तेईस आएगा आंसर। पंचायती राज प्रणाली है जो सिस्टम है उसको किस चीज़ के सिद्धांत पे आधारित है? सही आंसर होगा हमारा ऑप्शन सी, सत्ता का विकेंद्रीकरण, डिसेंट्रलाइजेशन ऑफ, मतलब जो डिसेंट्रलाइजेशन होता है सत्ता का उसको बोलते हैं।
निम्नलिखित में कौन सी भिन्न तीन बटे चार से बड़ी है और पाँच बटे छः से छोटी है? तो यहाँ पे हमारा सही आंसर होगा option C four by five. हमें पता है three by five seventy five percent होता है, पाँच बटे छः होता है जो वो एट्टी से कुछ ज़्यादा होता है, एट्टी थ्री कुछ, और फोर बटे फाइव है एट्टी परसेंट। तो इनके बीच की जो है ये भिन्न है। सही आंसर ऑप्शन सी। पंचायत के सदस्यों की अनहर अनर्हता किस संवैधानिक अनुच्छेद में परिभाषित है? तो जो इनकी जो अनर्हता से रिलेटेड जो संविधान का अनुच्छेद है, आर्टिकल है, वो है सही आंसर है ऑप्शन सी, अनुच्छेद दो सौ तिरतालीस में ये सब कुछ दिया गया, उसके पार्ट एफ में ये। सिक्सटी टू क्वेश्चन, विश्व जनसंख्या दिवस यानी जो वर्ल्ड पॉपुलेशन डे है वो कब मनाया जाता है? सही आंसर होगा हमारा ऑप्शन ए, ग्यारह जुलाई को हर साल मनाया जाता है। किसे पंचायती राज का शिल्पकार कहा जाता है यानी आर्किटेक्ट ऑफ पंचायती राज? सही आंसर होगा ऑप्शन सी, बलवंत राय मेहता को। फिर एक मैथ्स का सिंपल क्वेश्चन है, थ्री की पावर एक्स माइनस वाई है ट्वेंटी सेवन, तो ट्वेंटी सेवन थ्री की पावर थ्री होता है तो एक्स माइनस वाई की वैल्यू आ गई थ्री, और ये टू फोर्टी थ्री थ्री की पावर फाइव होता है तो यहाँ पे एक्स की एक्स प्लस वाई की वैल्यू आ गई फाइव। तो दोनों इक्वेशन को सॉल्व करेंगे, एक्स की वैल्यू निकालनी है, दोनों को ऐड करेंगे, वाई कैंसिल हो जाएगा, two x equal to eight दोनों को ऐड करेंगे तो, और एक्स इक्वल टू आएगा फिर फोर। सही आंसर ऑप्शन सी। हरियाणा में खालिस्तान भिवानी जिले का विधानसभा क्षेत्र है, तो इन सब में जो सही आंसर होगा हमारा सिक्सटी फाइव क्वेश्चन का ऑप्शन डी, जो लोहारू है वही इनमें भिवानी जिले में स्थित है और वहाँ का विधानसभा क्षेत्र है, बाकी ये लोहारू जिले में नहीं है कोई भी ऑप्शन। भारत के पंचायती राज प्रणाली में कितने स्तर हैं? तो यहाँ पे हम सभी को पता है तीन स्तर हैं, ग्राम पंचायत, पंचायत समिति और जिला परिषद। एक मॉनिटर का खालिस्तान प्रति सेकंड समय की वह संख्या जो इलेक्ट्रॉन गन स्क्रीन पर प्रत्येक पिक्सल को स्कैन कर सके, तो उसको क्या बोलते हैं? एक जो मॉनिटर होता है उसको स्क्रीन में इससे रिलेटेड जो ये स्पीड दी गई है प्रति सेकंड समय की, उसको क्या बोलते हैं? तो यहाँ पे सही आंसर होगा हमारा ऑप्शन बी, रिफ्रेश दर, यानी जो रिफ्रेश रेट होता है वो इस चीज़ को दर्शाता है। सिक्सटी एट क्वेश्चन, उस जिले का नाम बताइए जो हरियाणा में लौह नलिकाओं का सबसे बड़ा उत्पादक, लोहे का यानी स्टील से रिलेटेड हिसार जिला, ऑप्शन सी सही होगा। सिक्सटी नाइन क्वेश्चन, भारत के किस राज्य में पंचायती राज प्रणाली अस्तित्व में नहीं है? तो यहाँ पे हमारा सही आंसर होगा ऑप्शन डी, जो तीनों राज्य हैं मेघालय, नागालैंड, मिजोरम, वहाँ पर पंचायती राज सिस्टम नहीं है। एक रीजनिंग का क्वेश्चन है सीरीज का, क्वेश्चन मार्क जो चिन्ह है वहाँ पे क्या आएगा? तो सबसे पहले हम देखेंगे ए बी बना है, फिर ए बी सी, फिर ए बी सी डी, फिर नेक्स्ट आएगा A B C D E, तो क्वेश्चन मार्क में ई आएगा। सही आंसर ऑप्शन सी।
सेवेंटी वन क्वेश्चन है ये हमारा, थोड़ा ये धुंधला दिख रहा है। पंजाब और हरियाणा उच्च न्यायालय के प्रथम मुख्य न्यायाधीश, पहले चीफ जस्टिस कौन थे? सही आंसर आएगा हमारा सेवेंटी क्वेश्चन का, जो न्यायमूर्ति रामलाल हैं, जो रामलाल है न्यायमूर्ति, सेवेंटी वन का है सॉरी ये न्यायमूर्ति रामलाल थे पहले चीफ जस्टिस। फिर नेक्स्ट है हमारा हरियाणा पंचायती राज अधिनियम है उन्नीस सौ चौरानवे का, उसमें सही उत्तर पहचानिए। तो इनमें जो सही धारा है हमारी सेक्शन है वो पहचानना हमने, तो सही आंसर है हमारा यहाँ पे ऑप्शन डी, यानी जो 212 जो धारा है वो राज्य में चुनाव आयोग के निर्माण से संबंधित है। 73 क्वेश्चन है, निम्नलिखित में कौन सा गैर वोलेटाइल मेमोरी यानी नॉन वोलेटाइल मेमोरी है जो कंप्यूटर की मेमोरी होती है स्टोरेज की, उसका एग्जाम्पल है। सही आंसर होगा यहाँ पे हमारा ऑप्शन डी, जो रोम है वो नॉन वोलेटाइल मेमोरी है, read only memory. 74 question, Haryana सरकार द्वारा दिए जाने वाला जो उच्चतम खेल पुरस्कार, स्पोर्ट्स में सबसे बड़ा अवार्ड है हरियाणा का, भीम अवार्ड, भीम पुरस्कार, ऑप्शन डी सही होगा। 2010 में जो राष्ट्रीय पंचायती राज दिवस मनाया गया राष्ट्रीय लेवल पर यानी नेशनल लेवल पर, उसका उद्घाटन किन्होंने किया? तो ये सही आंसर होगा हमारा ऑप्शन बी, मनमोहन सिंह हमारे प्रधानमंत्री थे, उन्होंने ये उद्घाटन किया था। एक क्वेश्चन है रीजनिंग का कोडिंग का, ए बी सी डी की जो वैल्यू है वो ओ पी क्यू आर हो जाती कोडिंग में, तो डब्ल्यू एक्स वाई जेड किसकी होगी? ये उल्टा पूछा गया, डब्ल्यू एक्स वाई किसकी होगी? तो सही आंसर होगा हमारा option B, K L M N. देखिए यहाँ पे इनके बीच का डिफरेंस देखना, अल्फ़ाबेट इनके बीच का डिफरेंस किया गया है कुछ, उसी पैटर्न पर ये आंसर हमारा K L M N satisfy करेगा। नेक्स्ट इंग्लिश सेक्शन आ जाता है हमारा। 77 क्वेश्चन है फिल इन द ब्लैंक्स का, यानी जो हमारा ब्लैंक है उसको फिल करना सही वर्ड क्या आएगा। They blank quarrel over petty issues, यानी वो छोटे छोटे इश्यू पर फ्रीक्वेंट से क्या आएगा, ये फ्रीक्वेंटली आएगा। हम फ्रीक्वेंटली वर्ड यूज करते हैं, वो यहाँ पे मतलब फ्रीक्वेंटली जल्दी जल्दी से लड़ते रहते हैं वो छोटी छोटी बातों पर, इश्यू पे, तो फ्रीक्वेंटली सही आंसर होगा ऑप्शन सी। एक ग्रुप ऑफ वर्ड्स दिया गया उसका बेस्ट मीनिंग बताना है कौन सा जो इसको एक्सप्रेस करेगा, तो मैस्क्यूरेड है एक वर्ड, तो इसका सही आंसर होगा 78 का option A. To go in disguise, इसका मीनिंग होता है कुछ चीज़ को छुपाना, उसको रहस्य में रखना, तो इसका भी सेम मीनिंग होता है, तो आंसर ए सही है। 79 क्वेश्चन, मे हेक ब्लैंक दी सनशाइन, तो वाइल आएगा, आंसर डी करेक्ट होगा ऑप्शन डी। ये एक इडियम भी है, make hay while the sun shines. 80 number question है, his bad driving almost blank an accident, तो सही आंसर होगा मेड।
देखिए रिजल्ट नहीं आ सकता, रिजल्ट आता तो कुछ और प्रीपोजिशन आती साथ में, तो मेड सही यहाँ पर फिट बैठेगा, सही आंसर ऑप्शन बी। ये आप एक बार चेक भी कर लेना। डिजीज are, जो बीमारियाँ होती हैं, ब्लैंक थ्रो किस क्या होती हैं वो, contact with infected animals, infected animals से जो कॉन्टैक्ट करने से वो क्या होती हैं, वो क्या फैलती हैं, यानी ट्रांसमिट सही वर्ड होगा। ऑप्शन डी सही है, transmitted. Diseases are transmitted through contact with infected animals. 82 question है ये हमारा, बताना है एक one, pick out the one कौन सा ऑप्शन आएगा जो कि जो ये अंडरलाइन वर्ड दिए गए हैं इनको सब्सटीट्यूट कर सके, इनका स्थान ले चुके और ये करेक्ट मीनिंग भी सेम रहे सेंटेंस का। If you have power और money you misuse and if you don't have it you earn for it. तो सही आंसर होगा option D. 82 question option D सही होगा। इफ़ के साथ वाइल आता है, यानी if you misuse it when you don't, यानी एंड नहीं आएगा इसमें, you misuse it when you don't, while you don't, sorry when, when, while नहीं when. ऑप्शन डी सही आंसर है 82 का। नेक्स्ट करते हैं हमारा हिंदी का सेक्शन है, जो आखिरी के क्वेश्चन है, हिंदी का सेक्शन है ये। 83 क्वेश्चन है, हिंदी में जो वैज्ञानिक आलोचना का सूत्रपात किया गया वो किसने किया? सही आंसर होगा 83 का ऑप्शन ए, आचार्य रामचंद्र शुक्ल है, उन्होंने ये वैज्ञानिक साइंटिफिक जो क्रिटिसिज्म है उसका सूत्रपात इन्होंने दिया था हिंदी में। भाव विस्तार को खालिस्तान भी कहा जाता है, तो भाव विस्तार को कहा जाता है पलवन, ऑप्शन सी है सही आंसर होगा। त्रिशूल उपनाम है वो किसका उपनाम है त्रिशूल? तो सही आंसर होगा 85 का हमारा ऑप्शन सी, गया प्रसाद शुक्ल स्नेही, इनका उपनाम है जो त्रिशूल है, त्रिशूल भी बोलते हैं इनको। बरवई नायिका भेद ग्रंथ के रचयिता, इस ग्रंथ को किन्होंने लिखा? आंसर जो 86 का सही होगा रहीम, ऑप्शन ए रहीम सही। निबंध गद्य की कसौटी है, यह विचार किसका है? जो ये विचार दिया गया है कि निगम जो निबंध है वो गद्य की कसौटी होता है, ये दिया गया सही answer option C Ramchandra Shukla. Question 88, इनमें से कौन प्रथम तार सप्तक के कवि हैं? तार सप्तक के जो पहले कवि हैं उनका नाम है, आंसर होगा डी नेमी चंद्र जैन जी। हिंदी किस परिवार की भाषा है? तो ये काफ़ी रिपीटेड क्वेश्चन है। भारोपीय जो भारत यूरोपीय परिवार है उसकी ये भाषा है, आंसर है सही होगा। जो नेक्स्ट क्वेश्चन यानी जो लास्ट क्वेश्चन है ये पेपर का, बंगाल का काव्य है जो, इसके लेखक कौन है? बंगाल का काव्य किनके द्वारा लिखा गया? तो सही आंसर होगा ऑप्शन सी हरिवंश राय बच्चन, इनके द्वारा ये लिखा गया। तो फ्रेंड्स मैंने यहाँ पर जो आज का पेपर था 10 तारीख का, उसके सभी 90 के 90 क्वेश्चन यहाँ पर कवर करा दिए हैं। आशा करता हूँ ये क्वेश्चंस जो मैंने यहाँ पर डिस्कस किए आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल होंगे और आपने जो पेपर आज अटेम्प्ट किया गया है उसको आप अपने नंबर भी चेक कर पाएंगे।
आशा करता हूँ ये वीडियो आपके लिए काफ़ी अच्छी होगी और काफ़ी हेल्पफुल भी होगी। अगर आपको हमारी वीडियो जो मैं इस चैनल पे डेली लेकर आता हूँ आपके लिए वो अगर पसंद आ रही हैं तो वीडियो को लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा अपने फ्रेंड्स के बीच शेयर भी करें और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें और बेल आइकन को प्रेस कर लें, उससे आपकी हमारी वीडियोज़ के नोटिफिकेशन मिलते रहेंगे और आप वीडियोज़ को आसानी से देख पाएंगे। और फ्रेंड्स, मैंने जो कल का पेपर था 9 तारीख का दोनों शिफ्ट का, वो भी अपलोड कर दिया है चैनल पे, आप वहां से वो भी चेक कर सकते हो, क्योंकि ये जो एग्जाम्स के पेपर हैं वो आने वाले जो हरियाणा स्टाफ सिलेक्शन कमीशन के जो एग्जाम्स हैं उनमें आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल होने वाले हैं। जो भी इवनिंग का पेपर है वो भी मैं अपलोड करने वाला हूँ, वो भी ज़रूर देखिए। तो फ्रेंड्स, इसी के साथ वीडियो को समाप्त करते हैं और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में और अच्छे टॉपिक और अच्छे क्वेश्चन के साथ। Thank you.